बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam o Alaikum dear Fellows, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। Complex analysis by doctor Mohammad Iqbal and chapter zero हमने स्टार्ट किया हुआ है, जिसके प्रीवियस लेक्चर में हम ऑलरेडी इसके बेसिक इंट्रोडक्शन को लर्न कर चुके हैं, मॉडुलस को लर्न कर चुके हैं, आर्गूमेंट की प्रॉपर्टीज़ को विद प्रूफ लर्न कर चुके हैं और स्टार्टिंग की एग्जांपल्स को हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं from example number 1। Example number 1 की स्टेटमेंट है, if z equal 1 plus iota t whole square minus iota t over 1 plus t square, then prove the locus of z is an ellipse. Z की इक्वेशन हमारे पास गिवन है और हमने ये प्रूव करना है कि z का जो लोकस है वो एक एलिप्स होता है। Find the semi major and semi minor axis. Ellipse को फाइंड करने के साथ साथ हम उसका सेमी मेजर और सेमी माइनर एक्सिस भी फाइंड करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपने इस एग्जाम्पल को सॉल्व कर, कर लेते हैं कि z हमारे पास एज अ कॉम्प्लेक्स नंबर है तो z इक्वल होगा x plus iota y। Then जो इक्वेशन गिवन है वो हमारे पास कन्वर्ट हो जाएगी x plus iota y equal 1 plus iota t whole square minus iota t over 1 plus t। Simply अपने इस होल स्क्वायर के फॉर्मूले को ओपन करते हैं और रियल और इमेजिनरी पार्ट को सेपरेट कर लेते हैं। तो हमारे पास आ जाएगा 1 plus 2 into 1 into iota t plus iota t का होल स्क्वायर माइनस आयोटा टी, ठीक है। और डिनोमिनेटर में हमारे पास टर्म है 1 plus t, 1 plus 2 iota t। यहाँ पर हमारे पास आयोटा का भी स्क्वायर होगा, टी का भी स्क्वायर होगा और आयोटा स्क्वायर जो है वो सिंपली माइनस वन होता है, तो ये टर्म आ जाएगी minus t square minus iota t और डिनोमिनेटर की टर्म है 1 प्लस टी। हमारे पास 1 माइनस टी स्क्वायर जो है वो मेरे पास रियल टर्म्स हैं और आयोटा को अगर मैं कॉमन ले लूँ तो टू टी प्लस टी मेरे पास माइनस टी मेरे पास इमेजनरी टर्म्स हैं और डिनोमिनेटर में आ जाएगा 1 plus t square. Real part हो जाएगा 1 minus t square plus iota और इन दोनों को हम माइनस करेंगे तो सिंपली टी आ जाएगा और डिनोमिनेटर में है 1 प्लस हमारे पास टर्म है एक्स प्लस आयोटा वाई। यहाँ से हम रियल और इमेजिनरी पार्ट को कंपेयर कर लेते हैं तो एक्स हमारे पास इक्वल आ जाएगा 1 minus t square over 1 plus t square और वाई जो कि इमेजिनरी पार्ट है वो इक्वल आ जाएगा t over 1 plus t square. ठीक है, टर्म्स हमारे पास आ चुके हैं। देन इक्वेशन ऑफ इलिप्स को फाइंड करने के लिए हम सॉल्व करेंगे x square plus four y square, ठीक है। एक्स वाली टर्म का स्क्वायर लेंगे, एक्स वाली टर्म है 1 minus t square over 1 plus t square, उसका होल स्क्वायर आ जाएगा प्लस फोर और वाई वाली टर्म है t over 1 plus t square, इसका भी होल स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। 1 माइनस टी स्क्वायर इसका भी स्क्वायर आ जाएगा और नीचे डिनोमिनेटर के साथ भी हम इसके स्क्वायर को सेपरेट कर देंगे। यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा फोर टी स्क्वायर और डिनोमिनेटर की टर्म है 1 प्लस टी स्क्वायर और होल स्क्वायर। सिंपली इसका एलसीएम ले लेंगे, हमारे पास टर्म आ जाएगी 1 minus t square whole square plus four t square और नीचे डिनोमिनेटर में टर्म रह जाएगी 1 plus t square whole square. इसके स्क्वायर को हम ओपन कर देंगे, 1 minus two t square plus t square plus four t square और नीचे हमारे पास टर्म है वन प्लस टी स्क्वायर का whole square, two t square plus t square और नीचे हमारे पास डिनोमिनेटर में टर्म है वन प्लस टी स्क्वायर का whole minus two t square and four t square दोनों सॉल्व होंगे, हमारे पास टर्म आ जाएगी टू टी स्क्वायर और ये हमारे पास फॉर्मूला कंप्लीट कर देगी वन प्लस टी स्क्वायर का होल। एंड डिनोमिनेटर में भी सेम टर्म है तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे और हमारे पास सिंपल आ जाएगा वन। यानी कि हमने x square plus four y square को सॉल्व किया, हमारे पास आंसर आता है वन। इसको हम थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर और नीचे हमारे पास आ जाएगा वन स्क्वायर और इस फोर को हम डिनोमिनेटर में ले आते हैं तो ये हो जाएगा वन ओवर टू का whole square equal to one. तो ये हमारे पास है equation of ellipse. Equation of ellipse हमारे पास फॉर्म में होती है x minus h whole square over a square plus b square equal one. यहाँ पर हमारे पास ए जो कि सेमी मेजर एक्सिस है वो इक्वल है वन के, ठीक है, और बी जो कि सेमी माइनर एक्सिस है वो हमारे पास इक्वल है सेमी माइनर एक्सिस है वो हमारे पास इक्वल है वन ओवर टू के। यहाँ पर एच और के वाली टर्म्स हमारे पास मौजूद नहीं है तो एच और के हमारे पास सिंपली हो जाएंगे जीरो। तो ये हमने इसका लोकस फाइंड कर लिया जो कि हमारे पास आया है equation of ellipse. Next we have example number two and example number two की स्टेटमेंट है if z equal one plus iota plus three plus two iota into t over one plus iota t, then prove that locus of z is a circle. इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और प्रूव करेंगे कि इसका लोकस जो है वो हमारे पास एक इक्वेशन ऑफ सर्कल है। फाइंड द रेडियस, हम उस सर्कल का रेडियस फाइंड करेंगे and centre of the circle. Radius find करने के साथ हम उस सर्कल का सेंटर फाइंड करेंगे। Also calculate the maximum and minimum distance of z from O, O mean origin, ठीक है, यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसका रेडियस कैलकुलेट करेंगे, उसी सर्कल का हम सेंटर कैलकुलेट करेंगे और साथ ही साथ हम z का ओरिजिन से मैक्सिमम और मिनिमम डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपने इस एग्जाम्पल को सॉल्व करना। लेट कर लेते हैं z हमारे पास इक्वल है x plus iota y, then x plus iota y, ठीक है, और हमारे पास राइट साइड पे गिवन इक्वेशन आ जाएगी one plus iota plus three plus two iota into t और डिनोमिनेटर में हमारे पास आ जाएगा वन प्लस आयोटा टी। यहाँ पर आ जाएगा एक्स प्लस आयोटा वाई और इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा one plus iota t equal आ जाएगा one plus iota plus three plus two into iota t. हमारे पास आ जाएगा x plus x t iota plus y iota और आयोटा और आयोटा का स्क्वायर हो जाएगा तो ये टर्म हो जाएगी माइनस वाई टी, ठीक है। One plus iota as it is रहेगा और ये टी जो है वो दोनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो three t plus two t iota आ जाएगा एक्स माइनस वाई टी और इन दोनों टर्म्स में से हम आयोटा कॉमन ले लेंगे और हमारे पास टर्म रह जाएगी एक्स टी प्लस वाई। यहाँ पे हमारे पास रियल पार्ट है वन प्लस थ्री टी और दोनों टर्म्स में से आयोटा को हम कॉमन ले लेंगे, हमारे पास टर्म रह जाएगी वन प्लस टू टी। दोनों साइड से रियल और इमेजिनरी पार्ट को कंपेयर कर लेते हैं तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में एक्स माइनस वाई टी और राइट साइड पे है वन प्लस थ्री टी, ठीक है। और अगर इमेजिनरी को कंपेयर करते हैं तो लेफ्ट साइड पे है एक्स टी प्लस वाई और राइट साइड पे है वन प्लस टू। नाम दे देते हैं, ये है इक्वेशन नंबर वन और ये है equation number two. Equation number one में से हम टी की वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं, इक्वेशन वन को हम अरेंज कर लेते हैं।
टी वाली टर्म्स को हम एक साइड पे कर लेते हैं और विदाउट टी वाली टर्म्स को हम एक साइड पे कर लेते हैं, ठीक है। इससे हम टी को कॉमन ले लेंगे और हमारे पास आ जाएगा y प्लस थ्री और टी हमारे पास कॉमन आ जाएगा। टी की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए y प्लस थ्री जो है वो डिनोमिनेटर में आके डिवाइड हो जाएगा, हमारे पास टर्म आ जाएगी x minus one over y plus three. इस टी की वैल्यू को यूज़ करेंगे और अपनी इक्वेशन टू में पुट करेंगे। इक्वेशन टू है x t plus y equal one plus two t, ठीक है। और टी की वैल्यू जिसको हमने पुट करना है, जो इक्वेशन वन से हमने फाइंड की है, वो है x minus one over y plus three. इस टी की वैल्यू को हम अपनी इक्वेशन टू में जहाँ पर टी है उसकी जगह पे पुट कर देंगे। एक्स और टी की जगह पे सिंपली उसकी वैल्यू आ जाएगी x minus one over y plus one plus two और टी की जगह पे आ जाएगा x minus one over y plus three. दोनों साइड पे हम y प्लस थ्री का एलसीएम लेंगे और y प्लस थ्री जो है वो हमारे पास टर्म के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा x into x minus one plus y के साथ हमारे पास डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई हो जाएगा y प्लस थ्री इक्वल वन के साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा और टू के साथ जब मल्टीप्लाई होगा तो कैंसिल आउट हो जाएगा और x माइनस वन आ जाएगा। ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, देन हम अपनी इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे। हमारे पास आ जाएगा x square minus x plus y square plus three y और इस साइड पे आ जाएगा y plus three plus two x minus two, ठीक है। इन अपने टर्म्स को लेफ्ट साइड पे शिफ्ट कर लेते हैं तो हमारे पास आ जाएगा x square plus y square, ठीक है, minus x plus three y minus y, ये थ्री और टू सॉल्व होंगे तो वन होगा और इस साइड पे आएगा तो माइनस वन हो जाएगा and minus two x equal zero. Then simply से फर्स्ट टर्म एक्स स्क्वायर की है, सेकंड टर्म वाई स्क्वायर की है, नेक्स्ट हम टर्म लिखते हैं एक्स की, तो वो हमारे पास आ जाएगा माइनस थ्री एक्स। वाई वाली टर्म को सॉल्व करते हैं तो आ जाएगा two y minus one equal a की वैल्यू भी हमारे पास वन है, इसी तरह से वाई स्क्वायर का जो कॉफिशिएंट है उसकी वैल्यू भी यानी कि बी भी हमारे पास वन है और टू जी हमारे पास एक्स का कॉफिशिएंट होगा यानी कि माइनस थ्री, तो यहाँ से हम जी की वैल्यू को कैलकुलेट कर लेते हैं, two g equal minus three के इक्वल है, तो यहाँ से जी की वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री ओवर टू। इसी तरह से एफ हमारे पास वाई का कॉफिशिएंट होता है तो वाई की वैल्यू को कैलकुलेट कर लेते हैं, टू एफ इक्वल टू और यहाँ से एफ हमारे पास आ जाएगा वन। एक्स वाई यानी कि एच की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास यहाँ पर एक्स वाई मौजूद नहीं है तो इट्स मीन एच हमारे पास जीरो होगा और सी हमारे पास जो कि कांस्टेंट की वैल्यू है यानी सी हमारे पास होता है माइनस वन, ठीक है। तो जी एफ एच और सी हमने कैलकुलेट कर लिए हैं, अपने यहाँ से सेंटर को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सेंटर ऑफ सर्कल का हमारे पास फॉर्मूला होता है minus g and minus f, ठीक है। तो यहाँ से जी की वैल्यू है माइनस थ्री ओवर टू, तो ये हो जाएगी थ्री ओवर टू और एफ की वैल्यू है माइनस वन, ठीक है। सेंटर ऑफ सर्कल हमने कैलकुलेट कर लिया। नेक्स्ट हम फॉर्मूले की रिस्पेक्ट से अपना रेडियस को कैलकुलेट करते हैं, तो रेडियस हमारे पास इक्वल होता है square root g square plus f square minus c, ठीक है। तो जैसा कि जी की वैल्यू है थ्री ओवर टू, तो स्क्वायर के बाद आ जाएगी नाइन ओवर फोर और एफ की वैल्यू वन और सी की वैल्यू भी वन, ठीक है।
इसका एलसीएम सॉल्व करेंगे, सिंपली हमारे पास रेडियस की वैल्यू आ जाएगी स्क्वायर रूट सेवनटीन ओवर टू। हमने सर्कल का सेंटर भी कैलकुलेट कर लिया है, सर्कल का रेडियस भी कैलकुलेट कर लिया है। नेक्स्ट हम इस सर्कल को ड्रॉ करते हैं और इसके मैक्सिमम और मिनिमम पॉइंट को फाइंड आउट करते हैं। We have the Cartesian coordinate plane, ठीक है। रेडियस हमारे पास है स्क्वायर रूट सेवनटीन ओवर टू जो कि अप्रॉक्सीमेटली टू पॉइंट जीरो सिक्स के इक्वल होता है। इट्स मीन कि हमने टू पॉइंट जीरो सिक्स के रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है और उसका सेंटर हमने जो कैलकुलेट किया था वो three by two comma minus one था, यानी कि एक्स एक्सिस का थ्री बाई टू पॉइंट होगा और वाई एक्सिस का माइनस वन पॉइंट होगा। नेक्स्ट हमने इसका मैक्सिमम और मिनिमम पॉइंट कैलकुलेट करना है। उससे पहले हम अपने रेडियस को लेबल कर लेते हैं। सेंटर से बाउंड्री तक का जो डिस्टेंस है वो सिंपली रेडियस होता है। तो सेंटर से अगर हम इस बाउंड्री तक का कोई एक पॉइंट लें, फॉर फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ ए लेट कर लेती हूँ, तो इट्स मीन के सेंटर से ए पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है वो रेडियस होगा, यानी कि ए सी हमारे पास जो सिंपली आर यानी कि रेडियस होगा और वो स्क्वायर रूट सेवनटीन ओवर टू होगा। फर्स्ट पॉइंट हमने बाउंड्री पे लेट कर लिया जो कि ए था। इसी तरह से हम एक सेकंड पॉइंट लेट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे कोई एक बी पॉइंट लेट कर लेते हैं, ठीक है। अब हम ओरिजिन से इन पॉइंट तक का डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे, ओ से ए तक का कैलकुलेट करेंगे, इसी तरह से ओ से बी तक का कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट हम ओ से ए तक का कैलकुलेट से ए पॉइंट तक का डिस्टेंस हमारे पास रेडियस आर है, इट्स मीन के ए सी हमारे पास मौजूद है, ठीक है। देन हम ओ सी को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। ओ सी को कैलकुलेट करने के बाद हम ओ ए को कैलकुलेट करने के लिए ए सी में से ओ सी को माइनस कर देंगे, यानी कि ओ से ए तक का कैलकुलेट करने के लिए हम सिंपली टोटल यानी कि ए सी में से ओ सी को माइनस कर देंगे और हमारे पास ओ से ए तक का डिस्टेंस जो है वो कैलकुलेट हो जाएगा। ए सी हमारे पास है जो कि आर है, सिंपली हमने ओ सी को कैलकुलेट करना है। ओ सी को कैलकुलेट करने के लिए मेरे पास ओरिजिन के पॉइंट्स होते हैं जीरो जीरो, यानी कि एक्स एक्सिस भी जीरो है और वाई भी जीरो है, और सेंटर मेरे पास है three over two comma minus one, ठीक है। देन हम डिस्टेंस फॉर्मूले को यूज़ करते हैं और इन दोनों के दरमियान का डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं। ओ सी का डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, हमारे पास डिस्टेंस फॉर्मूला होता है x two minus x one whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो हमने ओ से सी तक का कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर एक्स वन और ये वाई वन है और ये हमारे पास एक्स टू और वाई टू पॉइंट्स है। तो x two minus x one करना है, it's mean three over two minus zero का whole square plus minus one minus zero का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करेंगे, सिंपली कैलकुलेट करेंगे, हमारे पास आ जाएगा nine over four plus one, इसका सिंपली एलसीएम ले लेंगे, हमारे पास आ जाएगा स्क्वायर रूट थर्टीन ओवर टू, यानी कि ए सी जो कि रेडियस था वो भी हमारे पास आ चुका है, ओ सी भी हमने कैलकुलेट कर लिया है। इन दोनों का सिंपली सब्ट्रैक्ट करेंगे, हमारे पास ओ से ए तक का फॉर्मूला है O A equal A C minus O C, ठीक है। ए सी जो कि रेडियस है उसकी वैल्यू है square root seventeen over two minus O C जो कि हमने कैलकुलेट किया है स्क्वायर रूट थर्टीन ओवर टू, ठीक है। सिंपली दोनों को माइनस करेंगे, हमारे पास ओ से ए तक का कैलकुलेट हो जाएगा डिस्टेंस, ठीक है। देन हम ओ से बी तक का कैलकुलेट करेंगे, ओ से बी तक कैलकुलेट करना है, ठीक है। इट्स मीन ओ से बी हमारे पास इक्वल होगा O C plus C B, ठीक है। तो ओ सी हम कैलकुलेट कर चुके हैं जो कि हमारे पास आया है स्क्वायर रूट थर्टीन ओवर टू, और सेंटर से बाउंड्री तक तो हमारे पास सिंपली रेडियस होता है जो हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया है, वो हमारे पास है स्क्वायर रूट सेवनटीन ओवर टू, हमारे पास ओ से बी तक भी कैलकुलेट हो चुका है।
आज के इस लेक्चर में हमने Example 1 एंड Example 2 को कवर किया है। इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम एग्जाम्पल नंबर 3 से स्टार्ट करेंगे। लेक्चर के अकॉर्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक अटैच है, आप वहाँ पे मुझे अपनी प्रॉब्लम को सेंड कर सकते हैं। इसी तरह से हायर मैथमेटिक्स की कोर्सेज को लर्न करने के लिए जस्ट स्पॉट माय चैनल। जज़ाकल्लाह and thank you for watching.